आई रिमेंबर ए स्टोरी ए मैन फ्रॉम उडीपी वन्स टोल्ड मी उडीपी इस सीटी इन साउथ हिंडिया यह अनीज जंग याद कर रही है कि एक आदमी जो की उडीपी से था वो एक मुझे स्टोरी बताया था जब वो एक छोटा बच्चा था वो अपने स्कूल जाता था जो की टेंपल के पास था फिर हिस फादर वाजब पिस्ट और उस टेंपल में उसके फादर जो एक पुजारी थे तब वो इसकूल जाने से पहले थोड़ी देर के लिए टेंपल में रुखता था और भगवान से एक जोड़ी सूज के लिए प्राफना करता था 30 साल बाद अनिस जंग उस जगह पे उस टेंपल के पास विजिट करती है जाती है जो कि अब यह प्रीस्ट और उसके बैक यार्ड में पीछे आंगन में एक न्या पुजारी आ गया है there were red and white plastic chairs और वहाँ पे red and white color की plastic chairs है a young boy dressed in a gray uniform wearing socks and shoes arrived painting and threw his school bag on a folding bed एक बच्चा है जो की gray color का uniform पहना है और socks and shoes मोजे और जूते भी पहने हुए है पैंटिंग करते हुए मतलब पैंटिंग यह दोड़ने के बाद जो हाफने जैसी इस्तिती हो जाती है तब हाफते हुए आता है और अपने bag को folding bed पे throw कर दता है फेक दता है looking at the boy I remember the prayer another boy had made to the goddess when he had finally got a pair of shoes उस बच्चे के पैरों में जूते देखकर के अनिस जंग को उस बेक्ती की कहानी यादा जाती है कि जब वो छोटा था तो कैसे भगवान से जूते जूतों के लिए प्रार्थना करता था और जब उसको जूते मिल गये थे तो कैसे उसने भगवान की prayer की थी let me never lost them और यह उसको भूलने चाहती है और वो भगवान से prayer किया था कि कभी भी इनको खोने मत देना इन जूतों को मिस्से खोने मत देना the goddess had granted his prayer और goddess ने उसकी prayer को grant किया मान लिया young boys like the son of the priest now wore sooj अब उल रहे हैं कि जो पुजारी के बेटा है इसने जूते पहन रखे हैं but many others like the rag pickers in my neighborhood remain soolake मगर बईसे बहुत सारे rag pickers हैं कूडा कच्डा ही कठा करने वाले मेरे neighborhood में पडोस में बच्चे हैं जो सूलेस हैं उनको पहनने के लिए जूते नहीं है